हाई वर्यवन वेल्कम टो विमन्यू आईएस माइम इस रोहित गर्चा एंड इस सीरीज इस कॉल्ड टू दपॉइंट एक ऐसी सीरीज जहां पे हम आप लगों को करेंट अफेर्स प्रिपेर करवाते हैं फॉर यर प्रिलिम्स एग्जामिनेशन की यूपी असी में ऐसे कौन current affairs holistically so there is this class which is already going on current affairs course and it is taken by me only and the course has a three-pronged strategy उसके बारे में अभी eventually बात करेंगे before that let me tell you that the course has been brought to you by Abhimanyu IES which is a platform which prepares you for your UPAC and various PCS examinations it has more than 23 years of experience in this particular field and has given out more than 2200 positive results since 1999 सब्सक्राइब हम आज के topic पर चलते हैं जो कि आज एक environment का topic है kelp and kelp forests right so यह क्यों हम इसको पढ़ रहे हैं इसका context नगर मैं आपको थोड़ा सा बता हूं तो एक study यह भी recently published हुई थी जिसने impact of climate change on unique evolutionary diversity in australian kelp forest australian kelp forest जो है जो की उनके eastern australian low latitude ranges ranges populations है उसके उपर बेस्ट है with warming causing declines in aclonia radiata aclonia radiata is a kind of kelp only which is a spiny kelp यहाँ उसकी फोटर लगी है उसके उपर जो है यह study publish हुई है कि कैसे climate change जो है kelp population को एक particular area में affect कर रहा है हमारे लिए UPSC के point of view से prelims के लिए जो चीज़ important होती है that is kelp and kelp forest अपने आप में क्या concept है so let us see so by the way this is how the kelp forest look like and you can see the biodiversity in the hiding spots which it provides and in itself it is a brown algae right which is edible and again it uses sunlight and it is it attaches itself to the sea floor and rises up to the surface of the water so these are the kelp forests so I thought let's start by looking at it first let's see क्या चीज़े केल्प फॉरेस्ट केल्प फॉरेस्ट अर अंडर्वाटर एको सिस्टम्स फॉर्म्ड इन शेलो वाटर यहां पर आपको कीवर्ट जो है वो हाइलाइट धिरे-धिरे कीवर्ट हाइलाइट होते रहेंगे इन एवरी वे पॉसिबल सो अब हर चीज़ का ध्यान में रखने एंड इफ यह एकिंग नोट्स सो जिस जिस वर्ट को मैंडलेन करूंगा प्रीज उन वर्ट को अपने स्टाइल में हाइलेट करें ना कि इनी के उपर जो है थोड़ा थोड़ा चेंज करके अगर हम इसको बहुत ज्यादा आम भाशन में बोले तो गेम घुमाना तो गेम घुमाना के वहाँ पर आपका जो स्टीशिस नोन आज केल्प्स राइट देया एक्स्ट्रीम ली लार्ज ब्राउन एल्गे राइट दे कवर ओवर ट्वेंटी परसेंट अब वर्ल्स कोस्ट लाइन अगें यह थोड़ा से ना जैसे हम कोरल जब पढ़ते हैं उसके अंदर हमारे पास कुछ स्टेटमेंट्स साती हैं कि इनको सण तर्फि राइटा जोटाव आटा था अगर वाटर लेवल राइन रहा हुआ तो यह लैंड वर्ट ल्यंड द пойдंए अ तो सीव動 करेंगे यह सारे बर पॉइंट्स बंते जिभिम को पड़ते हैं और इन इगो माफिरा के सवाल आज असके अंदर वैसे ह the bullet points for kelp forest right moving on they cover 20 percent of the world's coastline some species can reach heights underwater height of course of 150 feet or 45 meters they can develop very quickly in areas where they did not previously exist right देखिए अब ये दो points ना आपको एक चीज की तरफ इसारा करेंगे कि इनकी ग्रोथ बहुत फास्ट है और decline भी बहुत फास्ट है they can disappear and reappear based on the oceanographic conditions and the population sizes of their primary herbivores कि जो ये वाली conditions है इनके base के उपर इनकी जो presence है वो आज आती जाती रहती है और इनकी प्राइमरी herbivores है उनकी प्रेजिंस की वाज़े से भी देग्रोब बेस्ट इनकोल्ड न्यूट्रियंट रिच वाटर इट इस दी आइडियल प्लेस फॉर देम जो इनकी जो है और साथ में जापर नूट्रियंट रिच वाटर होगा वहाँ पे आपको चैल फॉरेश्ट देखने को मिलते हैं जहां पर यह दो को कंडिशन फॉर्फिल हो जाएंगी देटेंजी की माप पे आपको कैल फॉरेश्ट भी जो है देखने को मिलेगा कैल अटाइट इस तो इस फ्लोड इवनटली ग्रोस तो दी वाटर सर्फेस इस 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 वाँ तो बॉटिफुल इस राइट मुविंग अल यह रिलाइए ऑन सनलाइट अगें इस अनल्गेट सो यह रिलाइए ऑन सनलाइट विजनेरेट पूर्ड अनरजी यह आर अल्वेस कोस्टल को एंँ madam टोड़्य तो यह यह रल्वेस के अपको एक यूपीज के दर मों कंफ्यूस कर सकते हैं कि ऑल्वेस नहीं यह वह सकते हैं कहीं और भी गुरो होते हो हो सकता है सम्मरीन वहा पर कहीं पर या इदर हो Azur बच्छ नहीं पिर रिखने कि आलवेश कोश्टल की बात हो रही है यहां पर और रिक्वायर शैलो रेलिटिवली क्लिएर वाटर अगेशन प्रड़े साफ पानी में कि वह नहीं तो गंदला पानी बोलते हैं इसको वहां नहीं क्लियर वाटर के अंदर कि अगर यहां से कोई वेफ पास होना चाहरी है या कोई एनर्जी ट्रांजिशन करना चाहरी है तो यह बैरियर का एक काम करेंगे डाट इस वाए जब टॉर्नेडो जो स्टॉम्स हैं वह लैंड के उपर आते हैं तो वहां पर रिजिस्टेंस बहुत जादा होती है और फिजल आट तो कुछ समय तक कोई सेरेज में किछ अंदर तक हीट करके जो स्टॉम में इडाइज आट तो कुछ सीमिलेर सा कौंस्टेट कॉंस्टेट अहां पर ही कि इसकेश चाहर ब्सक्शन है बीच में मूव्मेंट के तो दैट इस वाए यहां पर देकं काम आमी वॉतर बावा underwater habitat that is home to hundreds of thousands of species of invertebrate fishes and other algae as well right some species aggregate and spawn in kelp forest or utilize these areas as juvenile nursery habitats last point again uh case ki economical significance that is giant kelp is harvested from kelp forest and used as binding agent in products like ice cream cereal ranch dressing yogurt toothpaste lotion and more right so iska binding agent ki tarah joe hai yeh use hota right or yeh ice creams and all ke under jaha pe bhai ind karne ke liye kuch chahiye toh waha pe yeh joe hai wo use hota hai right i was telling you about the course that is already going on here so is course ke through you get a three prompt strategy number one you get classes that is uh it happens every saturday and monday saturday and monday ko joe has a class you get a previous week tohse current affairs ko baut holistical three case seki apke pre and mains dono point of wishes ko class ke under joe hai wo cover kiya jata hai second you get weekly pdfs for that so weekly pdfs ke under the previous week week hota hai is kya highly curated content ki jahaan pe aapko static part ki research ki zhururi hata hai wo usmae ho rukhi hoti already uh saari chizhe mila ke idhar udhar se ek document prepare hota weekly joe ki aapko provide kiya jata hai aapke dashboard ke uper and number three you get weekly tests as well based on these two things only weekly test is there to jaisi ghi teem chizhe puri hoti you can consider your current affairs to be done also you get seven days free trial for this particular course link is down there please check it out and i hope that your preparation is going on point all the best and my name is rohit garcha and thank you for watching abhimanyu is you you you